ओम शांति। 11 अक्टूबर 2023 की साकार मुरली से Homework. Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे, स्वर्ग का मालिक बनने का पुरुषार्थ करना है। स्वर्ग का मालिक बनने के लिए तीन बातों पर अटेंशन देंगे: मन मना भव, श्रीमत और त्रिकालदर्शी। मन मना भव का अर्थ है चलते फिरते, उठते बैठते एक बाप की याद में रहना। और बाप को याद करने के लिए बाबा ने कहा, जितना याद करेंगे उतना ही विकर्म विनाश होंगे, अंतमति सो गति हो जाएगी, आत्मा पवित्र बनती जाएगी, स्वर्ग के मालिक बनेंगे। याद में अंत गति सो मति कैसे होगी? क्योंकि जितना हम याद करेंगे तो बाबा की श्रीमत याद रहेगी। श्रीमत पर चलने वालों की गति जो होगी वो स्वर्ग का मालिक बना होगा। और याद से बाबा के संस्कार हमारे अंदर आते जाएंगे तो आत्मा पावन बनती जाएगी। जितना पवित्र संस्कार होंगे तो विकर्म करने के संस्कार भस्म हो जाएंगे। इसलिए बाबा ने कहा, चलते फिरते उठते बैठते मेरी याद में रहो। तो आज चलते फिरते उठते बैठते याद में रहने के लिए स्मृति स्वरूप रहेंगे कि मैं कंबाइंड स्वरूप आत्मा हूँ। जैसे आत्मा और शरीर कंबाइंड है, ऐसे मैं और बाप, आत्मा और बाप कंबाइंड है। इस स्वरूप में रहकर जब हर कर्म करेंगे तो स्मृति रहेगी, करावनहार करा रहा है, तो कर्म में भी सफलता रहेगी और आत्मा भी निश्चिंत रहेगी। तो आज इसका अभ्यास करेंगे और चलते फिरते बाबा के गुणों का चिंतन, महिमा का चिंतन करते रहेंगे कि बाबा बीज रूप है, करण करावनहार है, स्वर्ग का रचयिता है, ज्ञान का सागर है। बाबा के लिए ही गीत गाते हैं, कितना मीठा कितना प्यारा शिव भोला भगवान। तो भोला बन कर के याद करना है, अर्थात सच्चे मन से बाबा की याद रह सकती है। मन सच्चा नहीं है, भोले नहीं है, तो याद भी नहीं रह सकती। दूसरा है संबंधों से याद करना। पिता के संबंध से बाबा संगम पर हमें बेहद का बाप बेहद का वर्षा देता है, स्वर्ग का मालिक बनाता है।
टीचर के संबंध से इस नशे व खुशी में रहना है कि सम्मुख टीचर आकर के हमें पढ़ा रहा है। इस पढ़ाई को पढ़ने से हम भविष्य की प्रारब्ध बना रहे हैं। इस समय स्वयं भगवान हमें फ्री पढ़ा रहा है, यहाँ कोई फीस नहीं है और सतगुरु बनकर के हमें पतित से पावन बना रहे हैं। तो इसी तरह आज सारा दिन मन मना भव की स्थिति में रहना है। दूसरा अर्थ बताया मन मना भव अर्थात देही अभिमानी बनो, क्योंकि तुम्हें, तुम आत्माओं को अब वापस मेरे पास आना है। तो देही अभिमानी बनना अर्थात चलते फिरते अशरीरी का अभ्यास करना। मैं आत्मा इस शरीर में पाठ बजाने आई हूँ, मुझ आत्मा को ये शरीर छोड़कर वापस अपने घर जाना है। और छोटी सी आत्मा में चौरासी जन्मों का पाठ नूंधा हुआ है। ये सारा दिन स्मृति में रहे तो देही के भान में सारे कर्म करेंगे तो बाबा की याद रहेगी। दूसरी विधि बताई, स्वर्ग का मालिक बनना है तो संगम पर बाबा की श्रीमत से, श्रीमत पर चल अपने आप को श्रेष्ठ बनाना है। श्रीमत आज बाबा ने ये दी कि तुम ज्ञानी तो आत्मा हो, तुम्हें स्वयं, तुम्हें बहुत मीठा बनना है और सबके साथ मीठा व्यवहार करना है। तुम ज्ञानी तो आत्मा की कोई भी किसी के साथ दुश्मनी व दोस्ती नहीं हो सकती, अर्थात घृणा या लगाव नहीं हो सकता। स्वयं को जितना हल्के रहेंगे उतना ही त्रिकालदर्शी बनकर हर कर्म कर पाएंगे। तो बाबा ने कहा इक्कीस जन्मों के लिए तुम्हें अपना सब कुछ इंश्योर कर देना है। इस श्रीमत पर आज अटेंशन देना है, क्योंकि देह अभिमान ना हो इस पर अटेंशन देना है, क्योंकि देह अभिमान में आकर कोई डिसर्विस ना हो जाए, और इस बात पर भी अटेंशन देना है। तो ये श्रीमत आज ध्यान में रखनी है। इससे पर, इस श्रीमत पर चलने से ही हम श्रेष्ठ देवता बन सकते हैं। नेक्स्ट बाबा ने फिर बताया त्रिकालदर्शी बनकर सेवा करनी है, अर्थात बाबा ने कहा ज्ञान का सिमरन कर त्रिकालदर्शी बनना भी है और दूसरों को बनाना है। जब हम ज्ञान का सिमरन करेंगे, ज्ञान के पॉइंट्स को जीवन में धारण करेंगे तो हम मास्टर ज्ञान का सागर बन जाएंगे। जो मास्टर ज्ञान का सागर बनेंगे तब हम अंधों की लाठी बनेंगे, अज्ञान नींद में सोए हुओं को सुजाग कर पाएंगे और ड्रामा के हर सीन को हर सीन को देखते हुए निश्चिंत रहेंगे। तो आज इस त्रिकालदर्शी पने की स्मृति में रह करके सेवा करने का लक्ष्य रखेंगे कि परमात्मा सर्वव्यापी नहीं है, प्रजापिता के द्वारा ही रचना रचते हैं। हम ब्राह्मण बनते हैं, जब हम ब्राह्मण बनते हैं तो शंख ध्वनि करते हैं।
तो हम ही शिव शक्ति हैं। तो इस स्वरूप में रह करके दूसरी आत्माओं को आज ज्ञान देने का लक्ष्य रखना है। तो इस तरह हम स्वर्ग का मालिक बन सकते हैं। ओम शांति।